आज हम जिससे एक्स्प्लेइन करने जा रहे हैं वो स्पार्कल लव की फाइनल एपिसोड होगी और गाईज एम है कि आप मेरे इस वीडियो में वन के लाइक करतो जिससे मैं जाद से जादा मोटिवेट हो सकूँ और आपके कहने पर मैं आगे भी ड्रामाज लाते रहूं और और गाईज वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कर दीजेगा और साथी साथ बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजेगा जिससे आपको मेरी चैनल की साड़ी Н LUकिकेशन मिलती रहें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करे कमेंट करें वीडियो को जहां तक हो सकें शियर क और फिर वह बाहर जाती है वहाँ सीचोंग आया था उस ने रेनकोर्ट वेयर किया था वह थोड़ा सोचती है फिर अस्षॉंग को हक कर लेती है तुमने यह रेनकोर्ट क्यूं पहना हुआ है वेवे बोलती है मौसम में फोरकास्त ने कहा है बारिश होगी है ना तो बस मैंने डालनी है तो सिचौंग बोलता है बहुत क्यूट है चलो मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ है और वो उसको ले जाने लगता है और दिखाता है कार की डिगई में फिशिंग राट थी कापिट थी और वगेरा और वो खुश हो जाती है सिचौंग उसे किस मांगता है वो देने वाली थी कि वेवे के मॉम डैड आ जाते हैं मॉम बोलती है केरफू रहना सेफटी को लेकर सिचौंग बोलता है अंकल आंटी आप मेरे पर यकिन कीजिए मैं वेवे का ख्याल रखू वेवे बोलती है तो मॉम डैड हम जाएं वो लोग चले जाते हैं और हम वेवे और सिचौंग को टूर में देखते हैं सिचौंग को कौल आता है कोच का कुछ बोलती है मैंने तुम्हें उका रहा था फ्यूचर के बारे में डिसकस करने को कल तुम आना और तुरंथी टीम प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देगी, मैं प्लैन कर रही हूंगी, इस साल, कॉम्पिटिशन में पार्टिसपेट किया जाए, वेवे को याद आता है, डॉक्टर जियांग वाली बात, जब उन्होंने कहा था कि, वेवे के लिए कोई प्लेस ढूनी होगी, और उसे मॉम की भ बोल रहा था, आज मैं कैम्प आया हूं, अपने जी एफ के साथ, लेक के पास कुछ बोलती है, तुम्हारी गल्फरेंड भी है, तो सिचांग बोलता है, मैं प्रामिस करता हूं, इस से मैं प्रैक्टिस में कोई भी इफेक्ट नहीं आने दूँगा, वेवे बोलती है, तु चुनेम खेले में सेट कर रहा है, वो बहाना बना के चली जाती है, और हम रात का सीन देखते हैं, जहां सिचांग कैम्प के बाहर अपना हाथ पकड़ा हुआ बैठा हुआ था, वेवे आती है, और बोलती है, क्यों, तो सिचांग बोलता है, कुछ नहीं, मैंने हाथों में क पसंद होगा, वेवे बोलती है, मैं बहुत लेजी हूँ, इसे अगरी करने के लिए, तो जिस टाइम मैं शौक नहीं करूंगी, क्या तुम मुझे पसंद करना चालू कर दोगे, तो सिचांग बोलता है, मैं सच में सोच रहा हूँ कि, तुमने उसके बाद भी शौक दिया म मुझे, तुम्हे याद है, जब हम और नेशन के स्कूल के स्टार से पहरे उस टाइम हम पहली बार मिले थे, वेवे बोलती है, हाँ, सिचांग बोलता है, उस टाइम, मैंने सोचा था, ये लड़की इसके पास कितनी प्रॉबलम्स है, क्यों है, पर इंटरस्टिंग है, तो मैं तुम सारी हो, सिचांग बोलता है, मैं, मैं सिचांग हूँ, मैं रिग्रेट नहीं करता, मैं तुम्हे पसंद करता हूँ, और इसे मैं कभी भी नहीं पच्छता हूँ, वेवे और सिचांग दोनों सोए हुए थे, वेवे सिचांग को देखी जा रही थी, सिचांग उठ जाता है बोलता है तुमने कपड़े को खुद पे धांका क्यों नहीं है बोलता है तुम्हें ठंड लग रही है तो मैं तुम्हें काल में छोड़के आता हूं वो उसको हग कर लेती है बोलती है बहतर है सुझांग बोलता है सो नहीं पा रही हो वेवे बोलती है थोड़ा चलता है वेवे बोलती है चलो चलो अब सोजाओ और उसके बाद सीधे हमें सुभा का नजारा दिखाया जाता है और सिछांग वेवे को छोड़ने आया था बोलता है मैं चलता हूं अधरवाइस मैं अपने प्रोवेंशियल टीम के कार को कैच नहीं कर पाया टाइम पे और वे वेवे बोलती है नहीं मैं जाओंगी सिछांग बोलता है ये तो अच्छा रहेगा वेवे बोलती है इट सोके सिछांग बोलता है मैं चलता हूं वो बाय बोलता है वेवे उसको अच्छे से जाने बोलती है वो गाड़ी में शड़ा था कि वेवे उसको रोकती है बोलती है म वेवे अंदर मन में बोल रही थी हम इसा सब को नहीं चाहिए होता कि कोई तुम्हें गुडबाइ बोले क्यूंकि मुझे नहीं पता इस बार के बाद हम फिर से कब मिलेंगे या फिर से कभी ना मिलें और हम सीचॉंग को कार में देखते हैं जहाँ सीचॉंग की चैटिंग चालू थी लिखा था प्रैक्टिस ऐलमोस्ट चालू हो गई है तुम नहीं देख सकते तो वो वाच का पिक सैंड करता है एक सीन हमें दिखाया जाता है जब सीचोंग हील में प्रैक्टिस कर रहा था और फिर सीचोंग को हम देखते हैं वेवे को कॉल करता है और पता है वेवे कुस ने किस नेम से सेफ कर रखा है माई पीकाचू से और फिर हमें प्रोवेंशल टीम का भी सीन दिखाया जाता है जहां सीचौंग से फोन ले लिया गया था फिर से और हमें अगला सीन दिखाया जाता है जब सीचौंग कॉल ही लगा रहा था तो एक लड़का उसे फोन मांगने लगता है सीचौंग बोलता है एक मिनट एक मिनट करने लगता है वह फोन चींग लेता है सिचांग का मूँ उतर जाता है और सिचांग बस में था और बार बार फोन की तरफ घूर रहा था कि शायद कोई मैसेज आ जाजा है फिर हमें यूनिवर्सिटी का सीन दिखाया जाता है जिदर ली और डिंगी आ रहे थे डिंगी बोलत है और उसे चलो कैक कर वहां से लेकर जाता है कंपिटिशन स्टार्ट हो गई थी और वो जीता भी है और उसे काफी इज़त मिलती है सिचांग की मौम बाहर उसका वेट कर रही थी सिचांग लगज लेके आता है मौम बोलती है हम लोग कपसे नस्दीक नहीं तुम्हें घर आना है कि नहीं तो सिचांग बोलता है एफकॉर्स मैं घर आऊंगा पर घर जाने से पहले आप मुझे एक जगा में छोड़ सकती हो मुझे मेरे बेटे से क्या बेनिफिट होगा तुम लंबे टाइम से प्रैक्टिस में लंबा टाइम दे रहे हो आते ही तुम्हें पहले अप में बैठने को बोलती है और वेवे के गर में जाके रुकती है मा बेटे वेवे के घर के बाहर थे वेवे का घर बंदosit पड़ा था वेवे को कॉल करता है बट कॉल कनेक्ट नहीं होता सिचांग अपने Mahome को बोलता है उसने फोन अफ कर दिया है माम को बोलती है फोन आफ कर तुमने उसे uncomfortable feel कराया सिचांग बोलता है नहीं वो कार में बैठके जल्दी से डोम की तरफ निकलता है दिंगी बोलता है सिचांग भाया तुम आ गए सिचांग सीधे पूछता है वेवे के साथ क्या हुआ जल्दी बताओ डिंगी हिचकी चाते हुए बोलता है वो वेवे सिचांग बोलता है क्या हुआ है और सिचांग और डिंगी कैफे में थे हाला देख के तो ऐसा लग रहा था डिंगी ने शायद सब उगल दिया था उतने में ली वहां आती है सिचांग पूसता है वेवे की धर ہے वो अपने पैरन्स के साथ मूव हो गई है उसने बताया भी नहीं मुझे भी उसके लिए चिनता है और चांग सोफे में बैट जाता है ले अपने फोन को देखते हुए बोलती है ये उसका लास्ट वीचैट है उसके जाने से पहले का और वो मैसेज देखने लिए डिंगी को मारते हुए बोलती है तुमने इसे क्या बोल दिया डिंगी बोलता है मैंने तो बस तुली बोलती है एक्चली तुम्हारे प्रोवेंशल टीम में जाने से पहले वेवे को एक प्रॉबलम हो गई थी और वो मैसे आपके पास आई थी डॉक्टर जियंग बोलते है पर मुझे नहीं पता वो लोग कहां रह रहे हैं सीचौन बोलता है डॉक्टर क्या आप मेरे लिए उसे कॉंटेक कर सकते लॉक्टर जियंग बोलते हैं दो दिन हुए जब वो रहने लगे यह जो फ्लावर है उन लोगों ने खरीदा है इस पीरियंड में तो वो लोग नहीं आने वाले तो तुम मेरे पास आए हो और वो ठक हार के वेवे के घर के बाहर आ जाता है और उसे ली की बात याद आती है उसको कोई प्रॉबलम थी और सिचान को वेवे के बिहेवर के बारे में याद आता है वो ठक हार के फि बहुत अच्छे क्वालिटी के हैं बस पाँच और आए हैं इसे यह से सेंड करने के लिए डैट आते हैं बोलते हैं तुम ठीक हो बोलती है माम डैड विश्वास कीजिए और माम डैड चले जाते हैं बहुत अगार एरेंज करने लगती है and then सिचांग पहुंचता है फ्लावर शॉप के आसपास वेवे उसके सामने से फूल लेके गुजरती है बट वो नहीं देख पाता और at the end सिचांग वेवे को देखी लेता है और वेवे भी सिचांग को देख लेती है सिचांग उसके पास दोड़ता है वो दोर जट से बन कर लेती है सिचांग बोलने लगता है वेवे दोर खोलो वेवे बोलती है मैं तुम से मिलना नहीं चाहती तुम जल्दी से वापिस चले जाओ सिचांग बोलता है नहीं खोलोगी है ना नहीं खोलो मैं दरवाजा तोड़ दूँगा विवे बोलती है अगर तुम अभी नहीं जाओगे तो मैं तुमें शॉक दे दूंगी सिचांग बोलता है ओके वैसे भी ये फर्स टाइम नहीं होगा जब तुमने मुझे शॉक दिया है विवे बोलती है मैं अपने अलेक्रिसिटी को कंट्रोल नहीं कर पाऊंगी सिचांग बोलता है सॉरी बेवे बोलती है कोई वजा नहीं है जो तुम माफी मांग रहे हो सिचांग तुम्हें पता है मुझे तुमारे साथ थोड़ा भी चल कर अच्छा फिल होता है मुझे ये नहीं चाहिए मैं कभी भी अपने बॉइफन के साथ नहीं हो सकती क्या तुम समझ रहे हो सिचोंग चलो ब्रेक अप कर ले सिचोंग को वहां से जाने को बोलती है वो खुद रोने लगती है सिचोंग जा ही रहा था देखता है कोच पेपे का कॉल आया था कोच पेपे का कॉल वो उठाता है कोच पेपे बोलती है सिचोंग तुम किधर चले मैं गलत हूं और कॉल कट्ट हो जाता है और वहां से चला जाता है को मफ़से होई देखते हैं वह थे चौंट को सकते हूं इस चौंघ बेक्स को जलाते हूए देखते हैं और इस चोनम पर मुझे चाहिए पर मुझे चाहिए तुम श्योर रहो अभी मैं बस पूछूँगा क्या तुम मुझे चाहती हो मैं डेफनेटली तुम्हारे साथ वेवे बोलती है पर मेरी बाड़ डाक्टर ने कहा उन्हें नहीं पता वो कैसे ट्रीट करेंगे हम कभी भी साथ नहीं हो सकेंगे मैं एक टाइम बाउम जैसी हूँ मैं एक बुरी चीज हूँ तुम्हारे पास तुम्हारी जिन्दगी है मैं अपनी एलेक्रिसिटी कंट्रोल नहीं कर पा रही अगर एक दिन मैं तुमें शौक कर दूँ तो तुम क्या करोगे और मेरी अलेक्रिसिटी कभी नहीं जाएगी तो क्या करोगे वो उसको किस कर लेता है और उसके हाथों से वो फायरवक्स गिर जाती है सिचांग बोलता है नहीं और वे वे उसको हग कर लेती है और यहां तीन साल का लीव ले लिया जाता है और हमें यहां से न्यू सीन्स दिखाए जाएंगे और हम लिन्बे हुई को देखते हैं जो बच्चों को पढ़ा रहा था और यूजिन आती है बोलती है एक्सक्यूज मी क्या इधर लिन्बे हुई है तुमारा खाना और वहां वो दोनों सीचांग का फोन में इंटरव्यू देखते हैं वो ली ले रही थी सीचांग इंटरव्यू में बता रहा था मैं जल्दी शादी करूंगा ली बोलती है मैं इसलिए आई हूँ कि आप अपने गल्फरंड के इंटरव्यू में बिना कोई रीजन के वेवे ये पबलिक नहीं करना चाहती थी सीचांग बोलता है उसे नहीं चाहिए पर मुझे तो चाहिए देख नहीं सकती कि कितनी लड़किया मुझे कॉलेज में पसंद करती है मैं हूँ उसे प्रोटेक्ट करने के लिए क्या तुमे लेकर नहीं है बस उसे ही दे देना और डिंगी भाग के ली के पास आता है डिंगी बोलता है सीचांग को पहला प्लेस बढ़ाई हो और डिंगी ली को कंदे में बिठाकर लेके जाता है और फिर वहां जियारूई आता है बोलता है सीचांग और उन दोनों की बात ये चल र तो सिच्वाइब को सब्सक्राइब को News और सक्राइब कमानपर है रिखाव मांगतां और वह देदा है और सिच्वाइब को मिलने जा रहा हूं सो एक्सक्यूज मी और सिचांग चला जाता है और सिचांग ने जो फोन मांगा था उसने एक नमबर डायल किया था तो जियारूई कॉल करता है और बताता है वो जियारूई है और वो स्माइल करता है वो पकाज जिन जिन ही होगी और हम वेवे को एक प्लेस में देखते हैं जो वही मैप लेके थी जो सिचांग ने ली को दी थी वो कॉल करती है बोलती है मैं नांती यूनिवसिटी के बाहर हूँ तुमने मुझे यहां क्यों इन्वाइट किया वो बोलता है पूछो मैं गाइट करता हूँ फॉलो करो और व में लिखा था मुझे हेईउ में मिलो और वहां जाती है और वहां पूरा वाटर का सैट अप लगा था और वहां सिचांग स्विम कर रहा था वो देखती है सिचांग को बहुत खुश थी सिचांग वेवे के पास पोकेबॉल लेके आता है वेवे को बोलता है वेवे सिचां अइटिंक जोबहोगता हूं परैवयर वोरेवर c के साथ इस ड्रामा क्रता है एपी एंडिंग हो जाती है और गाइस रुकी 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 अभी कोई वीडियो खतम नहीं हुई देखके जाएं इस ड्रामा की जिस साइड आपको समझ नहीं आई यह मैं आपको सही से बताते हूं यो जो यह जो मैंने सुरू से लेके एंड तक देखा इस ड्रामा में कि हर कोई सिचौंग का साइड ले रहा था हर कोई सिचौंग का साइड ले रहा था चाहिए वो गलत रहे चाहिए रहे यहां तक ही कोच पेपे जो कोच पेपे होके उन्होंने भी सिचौंग का ही साइड लिया हाँ सिचौंग ने किसी तरह का ड्रग वगयरा कुछ नहीं लिया था उसमें उसके कोई गलती नहीं थी जिससे कि वो फसा I know but लेकिन अगर आप लेकिन आप अगर अलग साइट से देखो तो आपको इस ड्रामा का मेन हीरो जियार ही लगेगा क्या अलग किया उसने पसे एक रिकार्ड ही तो क्या था लीक थोड़ी कर दिया सब तो उसके अपर जाके चड़ी गए है उसका किसी ने भी स्टेंड नहीं लिया जिन जिन ने भी उसका स्टेंड नहीं लिया वो जब अपनी महना से जीता था फिर भे उसे किसी ने भी चेयर अप नहीं किया किसी ने भी और जियारूई मेरा फेबरेट था पूरी की पूरी इस ट्रामा में चीटिंग चली है और जो वेवे अपने आपको बेचारी बेचारी टाइपस दिखाती थी अगर वे इतनी बेचारी थी तो उसको तो जियारूई का साइड लेना चाहिए था उसने भी तो चीटिंग अरा दी सिचोंग को सुरू सुरू में अगर सिचोंग का कहना था कि उससे नहीं आती थी आती थी उससे उससे भी उस जीतता था जियारूई एक साइड से वेवे की वज़े से भी हा रहा है और जियारूई ने कोई लीक वीक नहीं किया जो इतना सब उस पे चड़ गए और वो जब चला भी किया तो सब ने खुशी-खुशी पार्टी की किसी ने भी शोक नहीं मनाया है और गाईज आप मेरे इस बास से कितने सहमत हो मुझे कमेंट करके बताओ and thank you for watching this drama